हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं Clavam 625 tablet के बारे में। दोस्तों Clavam 625 tablet के इस्तेमाल करने से कौन कौन से फ़ायदे होते हैं, इस टैबलेट के अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, इसके इस्तेमाल करने से कौन कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं और कितनी मात्रा में Clavam 625 tablet को इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों Clavam 625 tablet की बात करें तो इसको एल्केम फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर दो तरह के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, amoxicillin 500 mg और क्लावुलैनिक एसिड 125 mg। इन दोनों इंग्रेडिएंट को इस Clavam 625 tablet के अंदर इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों प्राइस की बात करें तो एक सौ अस्सी रुपये के आसपास ये 10 टैबलेट का पूरा एक स्ट्रिप आता है। इसका जो प्राइस है समय के हिसाब से इंक्रीज़ होता रहता है। इस समय जो इसका प्राइस है वो उधर मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों बात करते हैं इस Clavam 625 tablet को कौन कौन सी बीमारियों में दिया जाता है। दोस्तों इस टैबलेट का जो इस्तेमाल किया जाता है, यदि किसी को निमोनिया की समस्या हो जाती है तो निमोनिया को ठीक करने के लिए इस टैबलेट को दिया जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों इस टैबलेट को जो दिया जाता है, यदि किसी के कान में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, कान में सूजन आ जाता है या कान में पस की समस्या हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट को दिया जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों इस टैबलेट को जो दिया जाता है, यदि किसी को टॉन्सिलाइटिस की समस्या रहती है, यदि किसी को टॉन्सिल हो जाते हैं तो टॉन्सिल को ठीक करने के लिए भी इसको दिया जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों इस टैबलेट को जो दिया जाता है, यदि किसी को टॉन्सिल हो जाते हैं, गले में इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट को दिया जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों इस टैबलेट को जो दिया जाता है, यदि किसी के यूरिन में इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट को दिया जाता है। दोस्तों यदि किसी के चोट लग जाती है, जख्म हो जाता है तो जख्म को ठीक करने के लिए भी इसको दिया जाता है। उस दौरान दोस्तों उसके बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो, जख्म में पस ना पड़े, सूजन ना हो, तो उस कंडीशन में ये टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों ये जो टैबलेट होती है एक एंटीबायोटिक टैबलेट होती है जो कि बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करती है। इस टैबलेट के जो मेन मेन फ़ायदे हैं वो इधर मैंने आपको बता दिए हैं। दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो एक एडल्ट व्यक्ति को सुबह शाम एक एक टैबलेट इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है खाना खाने के बाद। साइड इफेक्ट की बात करें तो मतली हो सकती है, उल्टियाँ हो सकती है, ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफेक्ट है। अगर आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो अपनी डॉक्टर की देखरेख में ही करें, खुद से इस टैबलेट का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। I hope दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।